Guys welcome to my YouTube channel. आज मैं आपको ये एक सिफॉन का ब्लाउज़ पीस है जो कि हम साड़ी में से निकालते हैं। इससे हमें आज आपको एक बहुत ही यूनिक dress का आइडिया बताऊंगी, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो ये ब्लाउज़ पीस हमारा दो कलर में है। तो ये जो ब्राउन कलर है और ये जो ब्लैक कलर है, इसी ब्लैक कलर से मैचिंग बैक के पार्ट के लिए मैं ये ब्लैक कलर का कपड़ा अलग से लूँगी और सबसे पहले इसी ब्लैक कपड़े से मैं बैक का पार्ट कट करूँगी। तो मैंने ये ब्लैक कलर का कॉटन का कपड़ा लिया है और जिसको मैंने इस तरह डबल फोल्ड करके रखा है। अब हमें शोल्डर के लिए निशान लगाना है, तो सेवन इंचेस पर मैं शोल्डर का निशान लगाऊंगी और शोल्डर का निशान लगाने के बाद आर्म होल भी मैं सेवन इंचेस ही रखूँगी। तो इस तरह से आर्म होल का निशान भी मैंने लगा लिया है। और उसके बाद आपको चेस्ट का मेज़रमेंट लेना है। आपका जो भी चेस्ट मेज़रमेंट हो उसका फोर्थ पार्ट लेना है। तो मैं यहाँ पे आठ इंचेस ले रही हूँ। उसके बाद शोल्डर से फोर्टीन इंचेस पर आपको फिटिंग के लिए कमर पे कमर की फिटिंग के लिए मार्क लगाना है और यहाँ पे कमर के लिए भी आपको फोर्थ पार्ट लेना है। तो मैं यहाँ पे सेवन एंड हाफ इंच ले रही हूँ। उसके बाद हिप के लिए आपको शोल्डर से बीस इंच पर निशान लगाना है और फिर हिप के लिए भी आपको फोर्थ पार्ट लेना है। आपकी जो भी हिप का मेज़रमेंट हो, तो मैं यहाँ पे नाइन इंचेस ले रही हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। तो ये देखिए हमारे तीनों निशान लग चुके हैं और अब हम इन तीनों पॉइंट को इस तरह से आपस में मिला लेंगे। उसके बाद हमें वन वन इंचेस एक्स्ट्रा लेना है। तो ये मैं वन इंचेस पर एक्स्ट्रा मार्क लगाकर सीधी लाइन ड्रॉ कर दूंगी। तो ये देखिए मेरे निशान लग चुके हैं। अब उसके बाद मैं नेक की कटिंग करूंगी। तो नेक की चौड़ाई मुझे थ्री इंचेस रखनी है और इसकी डीप लेंथ में रखूँगी फोर इंचेस पर। तो इस तरह से आपको एक बॉक्स बनाना है और फिर एक इस तरह से हल्की सी गोलाई दे देनी है। शोल्डर में भी आपको इस तरह से गोलाई देनी है और उसके बाद इस तरह से कट कर लेना है। अगर आप मुझे Instagram पे फॉलो करना चाहते हैं तो मेरा Instagram हैंडल है sewingtips, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप चेकआउट कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से आपको कटिंग कर लेनी है। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो ये बैक के पार्ट की कटिंग हमारी हो चुकी है। अब बैक के पार्ट को कट करने के बाद हम इसी बैक के पार्ट के मेज़रमेंट से फ्रंट पार्ट कट करेंगे। तो ये हमने अगेन वही sifonblousepeace लिया है और इसी सिफॉन के ब्लाउज़ पीस से हम फ्रंट के पार्ट की कटिंग करेंगे। तो बैक के पार्ट को हमने फ्रंट के पार्ट के ऊपर रख दिया है और हम इसको ऊपर रखने के बाद इसी साइज़ से फ्रंट का पार्ट कट कर लेंगे। याद रखिए कि sifonblousepeace को हमने डबल फोल्ड करके रखा है। तो ये देखिए हमारे फ्रंट पार्ट की भी कटिंग हो चुकी है और अब इसी फ्रंट और बैक के पार्ट को, बैक के पार्ट के मेज़रमेंट के अनुसार हमें इन दोनों के लिए ही लाइनिंग यानी कि अस्तर की कटिंग करनी है। उसके बाद में हमारा ये जो एक्स्ट्रा बचा था कपड़ा sifonblousepeace से, उससे हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे। गाइज़, आप और भी इस तरह के यूनिक आइडियाज़ देखना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ता, ताकि आपको इस तरह के लेटेस्ट वीडियोज़ रेगुलरली मिल सके। तो ये हम इस तरह से इसको सीधा करेंगे पहले और फिर इसमें से स्लीव्स की कटिंग करेंगे। एक और बात, कभी भी आपके पास कोई एक्स्ट्रा टुकड़ा कपड़े का या फिर कोई भी ब्लाउज पीस इस तरह से एक्स्ट्रा पड़ा है तो प्लीज़ उसे बाहर मत फेंकिएगा, क्योंकि उससे आप एक बहुत ही अच्छी यूनिक dress बना सकते हैं या फिर कोई और चीज़ भी बना सकते हैं। पर उसके लिए आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा कि आपको इस तरह के यूनिक आइडियाज़ मिल सके। अब आपको इसको इस तरह से डबल फोल्ड करके स्लीव्स की कटिंग इस तरह से कर लेनी है। तो ये देखिए मैंने स्लीव्स की कटिंग कर ली है और जो हमारा एक्स्ट्रा नीचे का ब्लैक पार्ट निकला था उसको हम इस तरह से इसके नीचे जॉइन कर लेंगे। अब मैंने जो अस्तर काटने के लिए बोला था उस अस्तर को मैंने पहले से ही इन दोनों पार्ट्स में अटैच कर लिया है और अब मैं इन दोनों के फ्रंट और बैक पार्ट को आपस में शोल्डर से जॉइन कर लूँगी। तो ये देखिए इस तरह से आपको इन दोनों को आपस में जॉइन कर लेना है और इस तरह से जॉइन करने के बाद अब हम इसके ऊपर स्लीव्स अटैच करेंगे। स्लीव्स अटैच करने से पहले जो भी एक्स्ट्रा जो पीछे मार्जिन है उसको कट कर लेंगे और कट करने के बाद इसके ऊपर मैं इस तरह से ये स्लीव्स अटैच कर लूँगी। तो इस तरह से मैं स्लीव्स रखूँगी और इसको इसके ऊपर दोनों साइड जॉइन कर लूँगी। स्लीव्स अटैच करने के बाद मैं इसके दोनों साइड फिटिंग का निशान लगाकर इस कुर्ती को कंप्लीट कर लूँगी। तो ये स्लीव्स मैंने अटैच कर ली है और अब दोनों ही साइड फिटिंग के लिए जो हमने निशान लगाए थे उन्हीं निशानों के अकॉर्डिंगली हमें उसके ऊपर स्टिच लगा लेनी है और फिर इस तरह से हमारी कुर्ती बनकर बिल्कुल रेडी हो जाएगी। सो गाइज़, आप देख सकते हैं कि ये बहुत ही अच्छी कुर्ती हमारी बन के रेडी हुई है। I hope आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा।